Hi everyone, welcome to my channel Asha's lifestyle. आज हम शेयर करेंगे बहुत ही अच्छी और सिंपल सी मूंग दाल की कचौरी की Recipe. तो ये कचौरी बहुत ही खस्ता बनती है because मैंने इसको मैदा से नहीं बनाया है, मैंने बहुत ही हेल्दी तरीके से इसकी Recipe शेयर करी है। तो हमने ये मूंग दाल की Recipe आटे से बनाई है और ये बहुत ही खस्ता बनती है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आप इस वीडियो को मेरे एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए हम Recipe स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने पहले मूंग दाल को सोक करने के लिए रख दिया था, तो मैंने इसको कम से कम एक घंटे के लिए भिगाया था। तो ये देखिए ये दाल अच्छे से सोक्ड हो गई है। तो हम इसका अच्छे से दो से तीन बार साफ़ पानी से धो के इस तरीके से इसको निकाल लेंगे और इसके ऊपर फिर से हम एकदम साफ़ वाला पानी जो हम पीते हैं वो डालेंगे और इसको हम बॉईल करेंगे टेन मिनट्स के लिए। तो जब तक मैं इसको बॉईल करती हूँ तब तक के लिए हम इसका आटा लगा लेते हैं कचौरी का। तो ये देखिए इसमें उबाल आ गया है, ये बॉईल हो रही है। तो यहाँ पे हम दूसरे बाउल में लेंगे एक कप आटा और एक कप आटा लिया है हमने। तो यहाँ पे हम लेंगे थोड़ा सा नमक और नमक के बाद हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन टेस्ट के लिए और इन सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा घी, देसी घी जो नॉर्मल हम घर पे खाते हैं वो, और इसका मोयन देंगे ताकि जो हमारी कचौरी है वो बहुत ही खस्ता बने, क्रिस्पी बने। तो इसलिए हम इसको थोड़ा सा मोयन देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और थोड़े से वार्म वाटर से हम इसका आटा रेडी कर लेंगे। तो ये मिक्स हो गया अच्छे से। हमने फिर पानी की मदद से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका डो रेडी कर लिया है। तो यहाँ पे देखिए दाल भी बॉईल हो गई अच्छे से, मैंने गैस ऑफ कर दी है और ये सॉफ्ट भी हो गई है। आपको दिखाती हूँ मैं किस तरीके से सॉफ्ट रखना है हमें इसे। तो ये देखिए ये दाल का कुछ इस तरीके से टेक्सचर होना चाहिए, एकदम ज़्यादा गली भी नहीं होनी चाहिए, इतनी होनी चाहिए कि जब हम मुंह में कचौरी खाएं तो मुंह में ये एकदम दाने की तरह आए। तो दाल को हम छान लेते हैं और इसको एक बार और साफ़ पानी से धो लेते हैं। अब हम यहाँ पे रेडी करेंगे ड्राई मसाला। तो हमने यहाँ पे लिया है धनिया खड़ा वाला और थोड़ी सी सौंफ और उसको कूट लिया है। और यहाँ पे हमने थोड़ा सा तेल लिया है एक चम्मच, और उसमें हमने धनिया और सौंफ को डाल दिया। और यहाँ पे हमने लिया है ड्राई मसाले में लाल मिर्च, धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर और आमचूर पाउडर। और ये चारों को डालने के बाद हमने यहाँ पे दाल डाल दी है जो हमने बॉईल करके रखा हुआ था वो वाली दाल डाल दी है। इसको थोड़ी देर हम भूनेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे दो बड़े चम्मच सत्तू के। सत्तू से इसका जो टेक्सचर है वो बहुत अच्छा आएगा अंदर, कचौरी का जो अंदर टेक्सचर होगा, और इससे फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा सत्तू से, बहुत यमी लगेगी। तो इसको हम लोग अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अगर आपको यहाँ पे हरी मिर्च डालनी है तो आप इसके छौंकन में हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाली है। और बस यहाँ पे हमारा आटा थोड़ा सॉफ्ट हो गया है टेन मिनट्स के लिए। फिर हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे।
तो यहाँ पे हमारी पांच कचौरियों की लोइयाँ बन गई है और यहाँ पे मसाला भी थोड़ा ठंडा हो गया है। तो अब हम इसके छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। तो हमारी पांच कचौरी की जो लोइयाँ बनी है तो हमें इसके बॉल्स भी पांच बनाने हैं क्योंकि अंदर फीलिंग देनी है हमें। तो हम इसके फटाफट से बॉल्स बना लेते हैं छोटे छोटे। तो अब हम बनाते हैं कचौरियाँ। तो कचौरियाँ किस तरीके से बनाती बनाते हैं वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो इस तरीके से बॉल को हाथों की मदद से इस तरीके से राउंड शेप में करना है और फिर हमें इसके मसाले अंदर फीलिंग देनी है और इस तरीके से इसको बंद करके एक्स्ट्रा आटा निकाल दे के और इसे हाथों से दबा देनी है कचौरी को। और इसी तरीके से हम सेम सारी कचौरियाँ करेंगे। ये देखिए, और ये इस तरीके से हाथों की मदद से हम करेंगे और इसमें फीलिंग भरेंगे। तो यहाँ पे मेरी सारी पांचों कचौरियाँ बहुत अच्छे शेप में मैंने बना दी हैं। काफ़ी अच्छे से इसमें फीलिंग डाल दी है मैंने, देख सकते हैं आप, और काफ़ी अच्छी साइज़ दिख रही है इसकी। तो बस अब हम करते हैं इसको फ्राई। तो मैंने कढ़ाई में तेल चढ़ा दिया है, तेल ऑलमोस्ट गर्म है। तो सबसे पहले हम डालेंगे यहाँ पे एक कचौरी, बिकॉज जो फर्स्ट में हम डालते हैं वो थोड़ा सा कलर डार्क हो जाता है उसका, तो इसलिए मैंने पहले एक डाली है। इसको फ्राई कर लेते हैं और इसको हमें लो मीडियम फ्लेम में फ्राई करना है, ज़्यादा हाई फ्लेम में नहीं। और इस तरीके से चलाते रहेंगे तो इसका कलर जो है वो बहुत अच्छा आएगा। तो ये फर्स्ट थी तो थोड़ा सा डार्क कलर हो गया। उसके बाद हमने इसमें दो कचौरियाँ डाली है। अगर आप बड़ी कढ़ाई में ज़्यादा तेल लेते हैं तो आप चार से पाँच कचौरियाँ एक टाइम में ही फ्राई कर सकते हैं। तो ये देखिए इसका कलर काफ़ी अच्छा है और ये काफ़ी अच्छी फूली है। तो इसी तरीके से हम आगे की दो जो हमारी कचौरियाँ बच रही है हम उसको भी फ्राई कर लेते हैं। तो इस तरीके से हमने सारी कचौरियाँ फ्राई कर ली है। इसको भी हम फटाफट से लो मीडियम फ्लेम में फटाफट से चलाते हुए ऐसे फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसका कलर काफ़ी अच्छा है और काफ़ी अच्छी ये फूली है, बहुत ही खस्ता कचौरी बनकर रेडी हुई है। तो बस अब कचौरियाँ को हम गर्मा गर्म चटनी के साथ, ग्रीन चटनी, मीठी चटनी जो होती है इमली की, उसके साथ सर्व कर सकते हैं। तो कैसी लगी आप लोग को मेरी ये सिंपल सी खस्ता कचौरी की Recipe, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। And please like, share and subscribe my channel. मिलते हैं फिर ऐसे ही अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।